हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Octane Number और Cetane Number की। मैं आपको एश्योर करता हूं कि ये वीडियो देखने के बाद में आपके Octane Number और Cetane Number के जितने भी डाउट हैं वो सारे के सारे क्लियर हो जाएंगे। तो Octane Number और Cetane Number क्यों डिफाइन होता है? Octane Number और Cetane Number is defined for the quality of fuels. Fuels की क्वालिटी को डिफाइन करने के लिए Octane Number और Cetane Number को हम जो है, अ, यूज़ करते हैं, ठीक है। अब Octane Number जो होता है वो पेट्रोल की क्वालिटी बताता है, Cetane Number जो होता है वो क्या होता है हमारा डीजल की क्वालिटी को बताता है। लेफ्ट साइड में ये, ये जो है मैंने Petrol Engine के बारे में बात, बात की है, ये वा-, इधर साइड में मैंने Diesel Engine के बारे में बात की है। तो अभी हम बात करें तो Petrol Engine की। देखिए Petrol Engine में क्या होता है कि Octane Number डिफाइन होता है। Octane Number क्या बताएगा यहाँ पर, सपोज जैसे आप कहीं भी जाते हो, आपको पता लगता है कि हम कोई भी फ्यूल, कोई भी पेट्रोल भरवा रहे हैं तो उसका Octane Number 91 है। What is the meaning of that? 91 का मतलब क्या हो गया? देखो इसमें थोड़ी टेक्निकल चीज़ है, मैं डीप में नहीं जाऊंगा, बस टच करूंगा। देखो डिटोनेशन और नॉकिंग होता है। डिटोनेशन और नॉकिंग जो है अपने आप में एक बड़ा टॉपिक हो गया, लेकिन मैं शॉर्ट में आपको समझाऊं तो क्या है। देखो डिटोनेशन और नॉकिंग का मतलब होता है कि आपका पावर लॉस है। जो चार साइकिल्स होते हैं, फोर स्ट्रोक्स जो हो-, बोलते हैं हम लोग, चार साइकिल्स होते हैं जिसमें एक साइकिल आपका पावर का होता है। तो डिटोनेशन और नॉकिंग में क्या होता है, वो पावर साइकिल लैप्स हो गया, मतलब क्या हुआ, उस साइकिल में आपको पावर ही नहीं मिली, ठीक है। तो मतलब क्या आपका वो पावर साइकिल एक आपका लैप्स हो गया। Octane Number में क्या होता है, हम ये देखते हैं कि जैसे कोई भी फ्यूल है हमारा, पेट्रोल है, उसमें उसका अगर Octane Number 91 है तो मतलब क्या हो गया कि वो 90, अगर 100 साइकिल के लिए हम लोग उस, उस फ्यूल से जो हमने भरवाया, अगर हम न-, 100 साइकिल चलाएंगे अपने इंजन को तो हमें बस 91 साइकिल्स मिलेंगे जिसमें पावर मिलेगी। 9 साइकिल्स जो होंगे वो क्या होंगे, लैप्स हो जाएंगे। तो हम क्या चाहेंगे, हम चाहेंगे कि 100 साइकिल के लिए हमारा इंजन चला तो 100 साइकिल में ही पावर मिलनी चाहिए पूरी। तो मतलब क्या हमारा ऑब्जेक्टिव ये रहेगा कि भी 100 में से 100 पावर साइकिल्स मिले, लेकिन ऐसा होता नहीं है, कुछ कम मिलते हैं। तो जो जितने कम मिलते हैं वो Octane Number हमें बताता है। आई थिंक आप समझे होंगे, ठीक है। एक बार और रिपीट कर दूं तो Octane Number 91 होने का मतलब क्या होता है कि आपका साइकिल इंजन जो है, जो आपने फ्यूल भरवाया उसका Octane Number 91 था। मतलब क्या हुआ, आपने आपका जो इंजन में वो फ्यूल जाएगा तो आपका इंजन अगर 100 साइकिल चलेगा तो वो 100 साइकिल में आपको पावर सिर्फ 91 में ही देगा। तो हमें क्या चाहिए, पावर चाहिए। तो जितना ज़्यादा Octane Number है उतना ज़्यादा हमारे लिए अच्छा होता है। तो कोई भी फ्यूल का Octane Number बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, उसमें एडिटिव्स कुछ मिलाते हैं। तो आपको आ, जैसे आप शेल में भरवाएंगे पेट्रोल तो वहाँ उनका क्या होता है, 4-5 रुपए पर लीटर महंगा होता है, क्योंकि वो क्या करते हैं, एडिटिव्स ऐड करके वो Octane Number बढ़ा देते हैं। तो आपको क्या मिलेगा उस, उस केस में 95 मिलेगा, ठीक है। तो मतलब क्या हो गया कि 95 का मतलब कि आपके सिर्फ 5 पावर साइकिल लैप्स हो रहे हैं, 100 साइकिल में से 95 साइकिल की पावर आपको मिल रही है। तो ऑफकोर्स आपका माइलेज बढ़ेगा, ठीक है, फ्यूल कंजम्पशन कम होगा।
ओके, अगेन आज, आज तक के इतिहास में जो सबसे मैक्सिमम जो Octane Number अचीव हुआ इंडिया में प्रैक्टिकली वो 99 है। एच पी सी एल का पावर 99 पेट्रोल आता है, उसका Octane Number 99 होता है, उसमें एडिटिव्स मिलते हैं, ठीक है। अब आ जाते हैं हम लोग Diesel Engine पे। देखो Diesel Engine और Petrol Engine में बहुत बड़ा अंतर होता है। अंतर ये होता है कि इसमें हम क्या करते हैं कि, अ, एयर को कंप्रेस करते हैं, एयर को कंप्रेस करने के बाद हम फ्यूल को इंजेक्ट करते हैं। तो डेफिनेटली है एफिशिएंसी आपको Diesel Engine की बहुत कम मिलती है, ठीक है, फॉर वेरियस रीजंस जो अभी हम डिस्कस नहीं करेंगे। तो Diesel Engine के केस में, मतलब diesel fuel के केस में जो हम क्वालिटी डिफाइन करने के लिए जो पैरामीटर यूज करते हैं दैट इज Cetane number, ठीक है। Cetane number is used for the quality of diesel fuel. Diesel fuel की क्वालिटी आपको मैच करनी है, चेक करनी है, उसके लिए हम Cetane number यूज करेंगे, याद रखना ये चीज़, ठीक है। अब देखो Cetane number हमारा 45 से 50 तक ही मिल पाता है बस, ठीक है, फॉर वेरियस रीजंस, बहुत सारे रीजंस हैं इसमें, ठीक है। और मिनिमम, लेकिन हाँ स्टैंडर्ड ये फिक्स कर रखा है कि मिनिमम 40 आपको जो है कोई भी फ्यूल अगर कहीं से भी डीजल आप भरवा रहे हो तो मिनिमम 40 आपका Cetane number होना चाहिए, ये गवर्नमेंट की गाइडलाइन है। 40 से ऊपर ही आपको मिलेगा, बट मैक्सिमम 50 तक ही मिल पाता है। ऐसे सिमिलरली हम बात करें तो Cetane में 45 टू 50 मतलब क्या हो गया कि आपका साइकिल Diesel Engine अगर 100 साइकिल चलाया तो उसमें आपको 45 टू 50 साइकिल में ही सिर्फ पावर मिली, बाकी आपके 50 टू 55 साइकिल्स आपके लैप्स हो गए। तो आप समझ रहे हो, आप लगभग 50% आप जो है पावर सिर्फ यूज़ कर पाते हो Diesel Engine की, 50% आपकी वेस्ट होती है इन द नॉकिंग और डिटोनेशन। तो आई थिंक आप समझे होंगे, जो जो डाउट होंगे Cetane number और Octane Number के बारे में वो आपके क्लियर हो गए होंगे। Octane Number, Cetane Number बस क्या होता है कि आपको ये बता रहा है कि आपके इंजन में नॉकिंग कितनी हो रही है, डिटोनेशन कितना हो रहा है। अगर मैं लेमन लैंग्वेज में बोलूँ तो आपको बस ये बताता है कि आपको पावर कितनी ज़्यादा मिलने वाली है। जितना ज़्यादा Octane Number उतना ज़्यादा आपको माइलेज मिलेगा, क्योंकि पावर साइकिल ज़्यादा है। जितना ज़्यादा Cetane number उतना ज़्यादा आपको माइलेज मिलेगा, ठीक है। तो इसलिए क्या होता है, हाई ऑक्टेन और हाई Cetane number के डीजल और पेट्रोल फ्यूल जो होते हैं वो महंगे होते हैं कंपेयर टू नॉर्मल, क्योंकि उसमें आपको पावर और ये जो आपका, अ, एफिशिएंसी है, माइलेज है, वो ज़्यादा मिलने वाला है। तो आई थिंक आप समझे होंगे। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्लास में। Till then take care, bye bye.